हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel goal to success में। फ्रेंड्स, अगर आप 2020 वाला नेट या जेआरएफ का एग्ज़ाम देने वाले हैं तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहां से स्टडी कर सकते हैं। फर्स्ट पेपर के अलावा सेकंड पेपर सोशियोलॉजी के लिए यहाँ पर आपको काफ़ी मदद मिलेगी। इसके अलावा अगर आप सेट, पीजीटी या फिर हायर एजुकेशन से जुड़ा हुआ कोई और भी एग्ज़ाम देने वाले हैं तो उसके लिए भी आप सोशियोलॉजी के लिए यहाँ से पढ़ सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लिए। चैनल का नाम है गोल टू सक्सेस। एंड हम बात करें वीडियोस की तो इन सभी से जुड़े हुए वीडियोस आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। सभी का अलग अलग फोल्डर बना हुआ है, तो आपको किसी भी तरीके की कोई भी परेशानी नहीं है। एंड हाँ, अगर आपने अभी तक पहले वाले वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लीज़ पहले वाले भी वीडियोस ज़रूर देख लीजिए, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं वे सारे वीडियोस। पहले वाले अगर वीडियोस की बात करें तो आपको आपके सिलेबस में जितने भी थिंकर्स हैं सोशियोलॉजी के, उनसे रिलेटेड जितने भी थिंकर्स हैं उनसे रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं, प्लस एग्जाम में जिस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनसे जुड़े हुए वीडियोस आपको मिलेंगे। एंड आप जो डेली वीडियोस देख रहे हैं, जो डेली वीडियोस 2020 से जुड़े हुए आ रहे हैं, तो उनमें आपको बता दिया जाए जो पिछला एग्ज़ाम 2019 सोशियोलॉजी वाला हुआ है नेट का, उसको ध्यान में रखते हुए प्लस यूनिट वाइज इधर डेली वीडियोस आ रही हैं, तो प्लीज़ किसी भी वीडियोस को मिस मत करिएगा, सभी को अच्छे से देखिएगा। आज हम लोग बात करने वाले हैं, ये न्यूज़ में है विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस अभी हाल ही में मनाया गया है, तो इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उनके बारे में हम लोग देख लेते हैं। आपके फर्स्ट पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। राष्ट्रीय पुस्तक न्यास और फिक्की द्वारा विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस के अवसर पर एक वेबिनार का आयोजन किया गया है। अच्छा, वेबिनार क्या है इसके बारे में एक वीडियोस इससे पहले वीडियो आई थी उसके बारे में बताया गया था, तो चलिए अभी पहले देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। वेबिनार में कोविड नाइन्टीन के बाद की परिदृश्य पर चर्चा की गई, जिसमें किताबों के प्रकाशन एवं स्कूलों कॉलेजों में पाठ्यक्रम से संबंधित मुद्दे शामिल थे। दुनिया भर में जिस तरह से तकनीकी के माध्यम से सभी क्षेत्रों में विकास हुआ है, ठीक उसी तरह से अब किताबों के प्रकाशन एवं स्कूलों कॉलेजों में पाठ्यक्रम हेतु तकनीकी का उपयोग आवश्यक हो गया है। एनबीटी ने कोरोना अध्ययन श्रृंखला नामक एक प्रकाशन श्रृंखला के के शुभारंभ की योजना बनाई है। ठीक है, जो एनबीटी है इसने कोरोना अध्ययन श्रृंखला नामक एक प्रकाशन श्रृंखला के शुभारंभ की एक योजना बनाई। इस अध्ययन श्रृंखला में कोरोना के बाद के समय में सभी आयु वर्गों के लिए प्रासंगिक पठन सामग्री से युक्त पुस्तकें प्रकाशित की जाएंगी। चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं वेबिनार क्या है। ये एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसकी मदद से इंटरनेट पर संगोष्ठियाँ, सेमिनार, प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किए जा सकते हैं या इनमें भाग भी लिया जा सकता है। अब बात कर लेते हैं कोरोना अध्ययन श्रृंखला के बारे में। ये है क्या? कोरोना अध्ययन श्रृंखला के तहत कोविड नाइन्टीन के समय के विभिन्न पहलुओं से पाठकों को रूबरू कराया जाएगा। चिन्हित विषय वस्तु पर विभिन्न भारतीय भाषाओं में किफ़ायती पुस्तकें प्रकाशित की जाएंगी। सर्वाधिक लोकप्रिय पुस्तकों को पीडीएफ फॉर्मेट में लोगों को निःशुल्क डाउनलोड की सुविधा भी प्रदान की जाएगी। कोविड नाइन्टीन के कारण समाज के विभिन्न वर्गों पर मनोवैज्ञानिक, सामाजिक प्रभाव के अलावा बच्चों से संबंधित पुस्तकें भी तैयार की जाएंगी, जो उन्हें कोरोना योद्धाओं के बारे में जानकारी देगा। नेशनल बुक ट्रस्ट के अनुसार इस विषय पर योगदान देने के इच्छुक लेखकों तथा शोधकर्ताओं को भी यह उपयुक्त मंच प्रदान करेगा। इससे पूर्व नेशनल बुक ट्रस्ट ने stay home India with books पहल भी लॉन्च की थी। ये याद रखिएगा, किसने की थी? नेशनल बुक ट्रस्ट ने stay home India with books पहल भी लॉन्च की थी। अब बात कर लेते हैं विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस के बारे में। कब बनाया गया? तेईस अप्रैल को। दुनिया भर में विश्व पुस्तक दिवस का आयोजन किया जाता है। इस वर्ष विश्व पुस्तक दिवस का जो स्लोगन था वो क्या था? के एल बका केयरिंग थ्रू रीडिंग है। तो थीम जो स्लोगन है इसे आप याद रखिएगा, डेट कब बनाया गया है इसे याद रखिएगा। यूनेस्को हर वर्ष इस मौके पर कार्यक्रमों का आयोजन करता है। किताबी दुनिया में कॉपीराइट पर एक अहम मुद्दा है, इसलिए विश्व पुस्तक दिवस पर इस मुद्दे पर भी जोर दिया जाता है। इसी वजह से दुनिया के कई हिस्सों में इसे विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस के तौर पर भी मनाया जाता है। इस अवसर अवसर पर मलेशिया की जो राजधानी है कुआलालंपुर शहर को वर्ष 2020 के लिए वर्ल्ड बुक कैपिटल के तौर पर भी चुना गया है, याद रखिएगा, ठीक है। पहला विश्व पुस्तक दिवस की अगर बात करें तो यह 23 अप्रैल उन्नीस सौ पंचानबे को मनाया गया था, ठीक है, 1995 को यह मनाया गया था। अब बात कर लेते हैं एनबीटी यानी नेशनल बुक ट्रस्ट के बारे में, राष्ट्रीय पुस्तक न्यास के बारे में देख लेते हैं थोड़ा। राष्ट्रीय पुस्तक न्यास मानव संसाधन विकास मंत्रालय के उच्च शिक्षा विभाग के अंतर्गत एक सर्वोच्च निकाय है। इसकी स्थापना भारत सरकार के द्वारा उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी, ठीक है, 1957 में इसकी स्थापना की गई थी। एनबीटी का उद्देश्य मध्यम कीमतों पर अंग्रेजी, हिंदी और अन्य भारतीय भाषाओं में अच्छे साहित्य का प्रकाशन और प्रोत्साहन करना है, ठीक है। तो ये इतना इम्पोर्टेंट था आपके फर्स्ट पेपर के लिए, तो इसे अच्छे से देखिएगा। अगर ये आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.